नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूँ Danish Raza Khan और आप देख रहे हैं BNC News का खास कार्यक्रम the DRK Show. आज हमारे साथ में जो शख्सियत मौजूद है वह किसी परिचय के मोहताज नहीं और bhim army के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, तो मुलाकात करिए dattu mede। बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी, आपने मुझे अवसर दिया यहाँ पर।
हाँ, dattu भाई, पहला सवाल आपसे कि जन्म कहाँ हुआ, शुरुआती शिक्षा कहाँ तक हासिल की और ये लाइन को आपने क्यों चुना?
देखिए, मेरा जन्म तो ग्राम लोनी में ही हुआ है और शिक्षा का है तो लोनी हाई स्कूल से शुरुआत हुई मेरी। फिर शासकीय उच्चतर माध्यमिक उत्कृष्ट विद्यालय सुभाष में भी मैं कंटिन्यू रहा। उसके बाद में मैंने जो जो मेरे हिसाब से करना था, समय के हिसाब से, गरीबी की स्थिति जैसी थी उस हिसाब से जो पढ़ना था पढ़ लिया। फिर मेरे को एक कीड़ा था लोगों की मदद करने का, तो उस समय से लेके तो आज दिनांक तक मैं मदद ही करते आया हूँ, क्योंकि मेरे को इंटरेस्ट उसी में था। मैंने कई पेपर एजेंसियों में काम किया, मैं पत्रिका अखबार में रहा, राज एक्सप्रेस में रहा, मैं स्वदेश में रहा, मैं समय गति में रहा, मैं ऐसे जितने भी अखबार है अखबार लाइन में अच्छे से रहा। एक हॉकर के रूप में मैंने काम किया पहले, मेरे जीवन की शुरुआत हॉकर से चालू की। फिर मैंने धीरे से कंपनियों में इंटरव्यू दे के मेरे को अच्छा सा पद मिलकर मैं उसमें काम किया कंपनी में, और मेरे को भी काफ़ी अच्छा अनुभव मिला। उस अनुभव के आधार पर फिर मैंने अन्य कंपनियाँ भी, कुछ इंश्योरेंस कंपनियाँ ज्वाइन की। उस इंश्योरेंस कंपनियों पे कुछ इनकम मेरे को स्रोत अच्छा मिलना चालू हो गया। फिर कई कंपनियाँ फ्रॉड हो जाती है या कुछ ना कुछ कारण लॉस हो जाता है, तो उस कारण भी मेरा भी थोड़ा विश्वास डगमगाया। फिर मैंने उस लाइन को, फील्ड को छोड़ के पुनः मैं दो हज़ार नौ दस के बीच में मेरे को एक नौकरी लगी खेल विभाग में। तो खेल विभाग में भोपाल से मैं ज्वाइन होकर बुरहानपुर में आया और मैंने कुछ दो तीन साल उसमें काम किया। उसके बाद में मैंने देखा कि नौकरी कर रहा हूँ तो वो उस पेमेंट से खाली मेरा परिवार चल रहा था, लेकिन मेरे जो सपने थे कि मैं इस कुछ अच्छा मुकाम पे पहुँचूँ या कुछ अच्छा करूँ, तो मैं एक बंधा हुआ था, एक कोल्हे के बिल के तरह उसमें बंध गया था। मैं कुछ वर्किंग कर नहीं पा रहा था, समाज के लिए कुछ कर नहीं पा रहा था। तो मैंने उसको साइड में रख दिया, मतलब मैंने छोड़ दिया उसको और सीधा सीधा फील्ड में उतर गया। रात दिन मैं दौड़ते रहा, जहाँ पर भी अन्याय अत्याचार हुए मैं अपने अपने स्वयं के खर्चे से हर जगह गया और आज भी अपने स्वयं के खर्चे पे सब दूर जाता हूँ और जाकर जहाँ न्याय की बात है वहाँ मैं ज़रूर जाता हूँ गरीबों के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो अभी जो अभी का जो शासन प्रशासन और सत्ताधारी लोग हैं वो गरीबों की आवाज़ नहीं सुनते हैं, जानबूझ के बहरा बन जाती है। इसके लिए मैंने ये फील्ड चुनी है और इस फील्ड में मैं आखिर तक रहूँगा। इसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े।
जैसे कि आपने कहा अभी कि शासन प्रशासन को नहीं सुनता, लेकिन हाल ही के अंदर लाडली बहना योजना मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने निकाला है और भी कई तरह के लाभ तो जनता को मिल रहा है, आप कह रहे हैं सुन रहे हैं।
देखिए, अभी है चुनावी सत्र चालू होने वाला है। ये उस सम, जिस समय जीते थे, अभी मान के चलो 2014 से पूरी बीजेपी शासन चल रहा है, तो 14 से इन्होंने ये योजनाएँ क्यों नहीं चलाई? अभी आखिरी आखिरी में इसलिए चला रहे हैं क्योंकि हमें इन्हें वोट बनाना है।
लाडली बहन जो अभी स्कीम चालू की है, इसका वोट कन्वर्ट करना है इनको। अब बहनों का वोट कैसा मिलेगा? तो इनको लालीपॉप दिया जाए, एक हज़ार रुपये का लालीपॉप दिया जा रहा है, ये लालीपॉप है। अभी उसको स्वीकृत होने में, आने में तब तक तो चुनाव आ जाएगा और घुमा फिरा के फिर वही स्कीम, नई सरकार बनी तो हम क्या करें, फिर बदल जाएगी। तो इस प्रकार के ये खाली लालीपॉप है, ये आ, मदद नहीं है इन लोगों की।
किन किन संगठनों की आपने अब तक की जो है राजनीति की है?
देखिए, मैं तो शुरुआती से कोई संगठन से नहीं जुड़ा था, लेकिन अपने वहाँ पर भारतीय बौद्ध महासभा था, उस उस क्षेत्र में हमने काफ़ी अच्छा काम किया, लगे रहे एक दूसरे के सहयोग से। और उसके बाद में 2017 में ग्राम नेर से मैं, मैंने ख़ास तौर से ज़्यादा इंटरेस्ट लेना चालू किया, क्योंकि उस समय वहाँ पर जिस प्रकार से अन्याय हो रहा था उन लोगों पर, बाबा साहब की प्रतिमा बिठाने पर इतना इतना विरोध, जहाँ तक कि नेता भी अंडरग्राउंड उनको सपोर्ट कर रहे थे, प्रशासन भी सपोर्ट कर रहे थे। यहाँ का जो जातिवाद कल्चर है वह अभी भी दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन बहुत कुछ है, ये अंदर से चल रहा है, इसको ख़त्म करने के लिए समय लग रहा है। 2017 से लेके आज दिनांक तक वहाँ पर किसी प्रकार का अभी तक सौंदर्यीकरण नहीं हुआ है। अभी भी बीच में हम जाके ज्ञापन दिया था इसमें, और ज्ञापन देने के बाद भी अभी भी कोई मूवमेंट नहीं हुआ है, अभी चौदह अप्रैल वापस आ गई। तो यह कभी भी गरीबों की सुनते नहीं, संविधान निर्माता के बारे में तो नहीं सुन रहे। अभी एक बाबा यहाँ पर आए थे अपने मिश्रा जी, पंडित मिश्रा, इन्होंने संविधान बदलने की बात कर रहे हैं। अब मुझे बताओ, ये धर्म निर ये देश धर्म निरपेक्ष राष्ट्र होने के बावजूद भी ये लोग इस प्रकार की गंदी हरकतें कर रही है, और इन पर देश देशद्रोह का आरोप क्यों नहीं मामला क्यों पंजीबद्ध नहीं हो रहा है? होना चाहिए इस पर। उसके बाद में धीरेन्द्र शास्त्री, ये भी हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, तो यहाँ क्या, यहाँ खाली हिंदू ही रहते क्या? यहाँ पर बौद्ध भी है, मुस्लिम भी है, सिख भी है, दुनिया भर के यहाँ सारे समुदाय रहते हैं। यह धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। यदि आप एक को लेके चलोगे तो यह गलत बात है, यह देशद्रोह का मामला है, इन लोगों पर देशद्रोह का मामला पंजीबद्ध होना चाहिए। इसके लिए हम हमेशा तैयार हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर ज्ञापन भी दिया था, कई बार ज्ञापन दे चुके हैं। वैसे यहाँ पर क्या हो रहा है, बुरहानपुर जिले के कल्चर में कुछ राजनेता अपनी रोटी सेकने के लिए, अपनी रोटी सेकने के लिए इन्होंने अभी एक नया फंडा लाया। इनके पास में काम तो कुछ है ही नहीं। बुरहानपुर में कितने कहाँ गड्ढे पड़े हैं, कहाँ पर किसी गरीब को कुछ मिला नहीं, वो उधर ध्यान नहीं है। और यहाँ पर आएंगे, अभी हम ब्रह्मपुर बनाएंगे, अब फलानापुर बनाएंगे, ये बनाएंगे, वो बनाएंगे, फिजूल के पोस्टर बैनर लगाकर ज़िले के जो माहौल है उसको ख़राब करने का काम कर रहे हैं। और इसको ख़राब होने के बाद में वही हिंदू मुस्लिम होगा, हिंदू मुस्लिम करने के बाद में फिर वो वापस वोटों वाली राजनीति करेंगे। 2008 में क्या हुआ था, हिंदू मुस्लिम करके चुनावी वाला कार्यक्रम हुआ था, दूसरा कुछ नहीं हुआ। विकास बताओ ना मुझे कहाँ है भाई, वास्तविक बताए कि आप हमें विकास के लिए काम करो, हम आपके साथ में हैं, हमें कोई पार्टियों से कोई लेना देना नहीं है, हम तो मानवता के लिए काम करने वाले लोग हैं, जो अच्छा काम करेगा हम उनके साथ में हैं।
हम मानवता वाले लोग हैं, हम बौद्ध धर्म को बिलोंग करते हैं और इसलिए हम मानवता को मानते हैं।
लेकिन बुरहानपुर के लोग तो कह रहे हैं कि बुरहानपुर विकास की ओर बढ़ रहा है।
देखो, विकास कहाँ कागजों पर विकास है? मुझे बताओ रोजगार के लिए कौन सा काम किया गया है? मुझे बताओ अपने माननीय सांसद जी अपने वहाँ नंद कुमार सिंह चौहान जी आ रहे हैं, बताइए कोई बड़ा उद्योग का यहाँ पर कार्यक्रम हुआ है इतना? बताइए मुझे। अभी जिले में जो पचास पचास लाख की प्रतिमा लग रही है या जो भी एक्स वाई जेड खर्चे लग रहे हैं, आप जो वे कर रहे हो, इससे अच्छा तो कोई रोजगार के लिए नया उद्योग धंधा चालू करो तो हमेशा किसी का पेट पलेगा, तो सत्रह लोग आपके साथ जुड़ेंगे, आपका वोट बैंक बना रहेगा। ये इस ओर नहीं ध्यान दे रहे, ये खाली जातिवाद वाला काम कर रहे हैं, इसके अलावा कुछ आता नहीं इनको।
जिस तरीके से आपने कहा कि धीरेन्द्र शास्त्री, पंडित प्रदीप मिश्रा जी, इनके लाखों फैंस है, इनके बारे में देशद्रोह का मुकदमा दर्ज करना, ऐसी बातें अच्छी लगती है?
देखो, आप हो या मैं हूँ, जो संविधान के विरुद्ध में बात करेगा वो देशद्रोह है। अपने आर्टिकल पढ़ लीजिए और उसमें देख लीजिए, उसके बाद बात कीजिए। हम तो संविधान की बात कर रहे हैं, हम संविधान के बाहर बात तो कर ही नहीं रहे। हमें ऐसा कुछ करना रहता तो हम उस पर हमला बोल सकते थे, लेकिन हम संविधान को मानने वाले लोग हैं। हमने हमारी जो प्रोसेस थी ज्ञापन के माध्यम से हमने समझाई सरकार को, लेकिन उसके बाद भी सरकार नहीं समझ रही, क्योंकि सरकार के कुछ चुनिंदे जो परिंदे हैं वो उनके चरणों में जाके गिरते हैं, अपना स्वयं का भविष्य उनसे जानते हैं, जबकि वो धीरेन्द्र शास्त्री को ये मालूम नहीं है कि मेरा भाई अरेस्ट होने वाला है। वो क्या लोगों का भविष्य बताएगा? हाँ, क्या भविष्य बताएगा बताइए ना आप।
लेकिन लाखों लोग तो उनके दरबार में डेली आते हैं।
देखो ये जो अभी
और कई लोग कह भी रहे कि हमको फायदा हुआ है,
देखो ये क्या है, मन घड़त कहानी है। अब सौ में से यदि दस लोगों का फ़ायदा हो गया और दस दस का बोल वाला इतना होता है कि हज़ार लोगों के बराबर बताया दिया जाता है, तो अपन क्या करें? ये काल्पनिक बातें बताते हैं, आगे पीछे का बात हो जाएगा, जाओ हो जाएगा, ऐसा क्यों नहीं बताते कि लो हो गया, ये लो हो गया, ऐसा क्यों नहीं होता है भाई? ऐसा होना रहता तो उनका भाई जेल में जाता नहीं, जाता क्या जेल में?
बल्कि लेकिन बुरहानपुर के कुछ लोग भी वहाँ पे गए थे।
बुरहानपुर क्या में पूरी दुनिया से लोग जाए। अभी क्या है ये इन लोगों को इस प्रकार से घेर के रखा है, अंधविश्वास में डुबा के रखा है। जब तक ये अभी मैं बता रहा हूँ जो जितने भी ग्रंथ है वो सारे के सारे हिंदी में हो जाने चाहिए। संस्कृत में ऐसे ग्रंथ है कि वो लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। कुछ उसमें ऐसी चीज़ें लिखी है कि आप लोगों के विरुद्ध में लिखा है, लेकिन हम लोग हमारे हमारे खिलाफ में लिखा है, लेकिन हम समझ नहीं पा रहे क्योंकि संस्कृत हर किसी को नहीं आ रही है। तो संस्कृत का भी मामला है, क्यों नहीं पंडित हमारे को बता रहे कि इसमें इस इस प्रकार का लिखा है। बहुत से ऐसे स्लोगन हैं कि वो अपना बैंड बजा दे रहे हैं, लेकिन अपन समझ नहीं पा रहे, पंडित के वाह वाह करने में लगे हुए हाँ, जो बता रहा है वही हो रहा है। तो देखो क्या है, ये एक प्रकार का माहौल ख़राब कर रहे हैं, ये एक एजेंडा पे काम कर रहे हैं, हिंदू राष्ट्र बनाना, ये करना, वो करना, ये ऐसा कुछ भी नहीं है, हिंदू राष्ट्र कोई बनने वाला नहीं है। इनका एक ही है कि हम कैसे भी जाके सत्ता में बैठ जाए, सत्ता में बैठने के लिए सब लड़ाई चल रही है, दूसरा कुछ नहीं है।
जनता के हित में आपने अब तक किन किन जो है कौन कौन से आंदोलन किए हैं, थोड़ा सा बताइए।
देखो हम तो जो वास्तविक परेशान आदमी होता है, परेशान कौन सा होता है? गरीब, और लाचार, ये लोग अपनी आवाज़ वहाँ तक नहीं पहुँचा पाते, उनको हम वहाँ तक ले जाते, उनकी आवाज़ मजबूत करते हैं, उनको न्याय जिला कलेक्टर है, न्यायालय है, ऐसी जगह हम ले जाते हैं, न्यायालय के माध्यम से उनको न्याय दिलाते हैं हम।
कहाँ तक लेके जाते हैं?
और समय पे आने पर हमको हमारे पास से भी कुछ करना पड़ा तो हम भी करते, कलेक्शन करके करते, लेकिन करते हैं मदद। जब तक शासन का कोई लाभ नहीं मिलता तब तक हम अपने पास से भी लाभ उनको दिलाते हैं, एक दूसरे से मदद करवा के कर देते हैं। अब देखो ज़िले में बहुत से ऐसे लोग हैं जो बता रहे कि हम पीएम आवास दे रहे हैं, ये दे रहे वो दे रहे भेदभाव भी क्या चल रहा है अभी, ग्रामीण को तुम कितना दे रहे हो और शहरी को कितना दे रहे हो, इधर ढाई लाख दे रहे हो, इधर एक के आसपास दे रहे हो, तो ये भी तो भेदभाव चल रहा है। ऐसा क्यों? पैसा तो उतना ही लगना है मकान बनाने में, तो ये भी तो चीज़ें, ये तो पॉलिसी है, सरकार की योजना है, ये सब घुमाने फिराने वाली योजना है।
लेकिन वो तो सरकार की योजना है।
मुझे बताओ, मकान बनाने में उतना पैसा उधर भी लगा, महंगाई का जमाना है, उतना पैसा इधर भी लगना है, क्या ग्रामीण में सस्ता हो जाएगा क्या लोहा? वही ग्रामीण में सस्ता क्यों नहीं मिल रहा है फिर लोहा? मुझे बताइए, लोहे का भाव यदि सात हज़ार रुपये तक पहुंचा है, बुरहानपुर वालों को भी सात हज़ार रुपये मिल रहा है, फिर ग्रामीण को भी सात हज़ार क्यों मिल रहा है? उसको कम मिलना चाहिए, ऐसा होना चाहिए ना। तो ये सब क्योंकि लोहा उन्हीं का है, गिट्टी खदानें उन्हीं की है, हर चीज़ तो उनका है, हमारा क्या है? गरीब का कोई ठेका है बताइए आप, कौन सा ठेका है इसका बताइए? इनको खाली दारू के ठेकों पे भेजा जाता है, जाओ पियो और हमारे को कमाई दो। नशे में ऐसा डुबा के रखा है हम हम लोगों को कि हम अभी भी उभर नहीं रहे। दो प्रकार की चीज़ों में डुबा के रखा है, एक अंधविश्वास में और एक नशे में, ये दो चीज़ों में हमको डुबा के रखा है। और तीसरा काम है बेरोजगार, तुम किसी भी लायक नहीं रहोगे।
नशे से याद आया कि आपने नशा मुक्ति अभियान भी चलाया है, उस बारे में थोड़ा बताइए।
देखो, हम तो सभी काफ़ी समय से इसमें प्रयास करते आए कि हमारे जितने भी मोहल्ले होते हैं, हमारी बस्तियाँ होती है, उनमें जा जा के उन परिवारों को हम, उनकी परिवार की महिलाओं को समझाते हैं हम कि किस प्रकार से आपको क्या करना है। हमने इसमें प्रशासन का, पुलिस प्रशासन की काफ़ी मदद ली इस चीज़ में, और कैंपिंग के घर घर जाके कैंपिंग की है हमने। उसकी उसका असर रहा कई जगह तो जात बाहर डालने जैसे क्वेश्चन भी सामने आए हमारे सामने कि जो शराब पीगा उसको जात बाहर डाल दिया जाता था, ये यहाँ तक कि एक्शन लिया गया।
तो असर देखने को मिला इसका?
तो इसके डर से आदमी ने वो कुछ मोहल्लों में शराब भी छूट गई है। और अभी के जनरेशन आप देखिए नशे से दूर है। पहले हमारा तबका बच्चे से लेके तो बूढ़े तक हम पीता था, लेकिन अभी हमारा युवा शराब से बहुत दूर हो चुका है। ये सभी का प्रयास है, आप लोगों का भी साथ रहता है, आप प्रकाशन करते हो, उससे जागरूकता आती है। आपका वो इस लाइन में धन्यवाद बोलता हूँ मैं।
आपने कहा कि हम कलेक्शन करके जो है जो पीड़ित होता है उसकी मदद करते हैं, आपके कहने पैसा कहाँ से आता है? क्योंकि कई लोगों का आरोप है कि bhim army का आप गलत तरीके से उपयोग करते हो उसके पद का।
देखो, जब क्या है, जो बड़े राजनेता होते हैं ना, जब कोई नया उगता है, जैसे उगा तो इनका मार्केट डाउन हो जाता है। तो डाउन होने से पहले ही इस पौधे को कैसा काटा जाए, उसके लिए तंत्र विद्या लगाते अपनी कि कैसा क्या किया जाए। इन पे हम पे झूठे मुकदमे दर्ज कर दिया जाएगा। आज तक कोई सिद्ध कर दे कि हमने किसी से अवैध रूप से दस रुपये मांगे, ये सिद्ध कर दे भाई, ये सिद्ध कर दे कि हमने दस रुपये किसी प्रकार से किसी से मांगे आज तक। हमने क्या किया है, हमने आपसे बोला कि दानिश भाई वहाँ आदमी भूखा सोया है, उसको खाना खिला दो। यदि आपके पास पाँच ही रुपये तो पाँच रुपये हमसे लो, मेरे पास दो रुपये है, जिससे दो रहे, ऐसा करके उसको भोजन के पैसे हम अरेंज करा देते। क्या गलत है? जब तक आपको सरकार से नहीं मिल रहा तब तक अपन मदद कर सकते हैं। व्यक्तिगत तो मानवता ज़िंदा है भी, मरी तो नहीं है, और ये करना चाहिए।
लेकिन आपके कहने पैसा कहाँ से आता है, सवाल ये है। आपका क्या काम है इसके अलावा?
मेरे पास में अच्छा देखिए, मेरे पास में सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आ, हमारा एक होटल था, उस होटल को भी ये राजनेताओं ने तुड़वा दिया झूठे आरोप लगा के। हमने एक बाबा साहब का अच्छा निर्माण किया यहाँ पर लोनी में, उसमें भी देखा कि हमने राजनेताओं को नहीं बुलाया और गरीब दो लोगों को पकड़ा, एक महिला एक पुरुष को जो बुजुर्ग है, उनसे फिद्दा कटवाया। तो कहीं ना कहीं उन लोगों को लगा कि ये क्यों महत्व दे नहीं रहा है, भाई जो आदमी वहाँ मेहनत कर रहा है उस लोगों से यदि फिद्दा कटवाए तो अच्छी बात है। तो कहीं ना कहीं उनको चुभा, तो वापस उन्होंने हम पे झूठे मुकदमे दर्ज करवाए, क्योंकि कांग्रेस बीजेपी का काम वही है, किस प्रकार से इनको मारना है। यदि प्यार से मान गया तो ठीक है, कुछ ले दे के माना तो ठीक है, नहीं माना तो फिर मामला पंजीबद्ध करो और जेल जाने दो। जब भी चुनाव आते हैं तो dattu mede के नाम से इनकी फट्टी है, तो वो क्या करते हैं, इन पे मामला मुकदमा दर्ज करो, इसको फरारी करो। पिछली बार भी वही हुआ, क्योंकि हम सच्चाई की आवाज़ उठाने वाले लोग हैं, सच्चाई के लिए लड़ने वाले लोग हैं, तो इन लोगों को सहन नहीं होता है, क्योंकि ये जो गुमराह करते हैं लोगों को, हम उनका वो जाल हटा देते वहाँ से, लोगों को गुमराह होने नहीं देते, तो इस कारण वो हम लोगों को बायकाट करते हैं।
क्या क्या लड़ाई लड़ी आपने सच्चाई की अब तक के?
देखिए, जैसे बहुत सी जगह हमने क्या किया है कि कहीं को मकान नहीं मिले हैं, कहीं को राशन कार्ड नहीं बने हैं अभी तक, कहीं को पट्टे नहीं मिले हैं, कहीं को अभी भी जिला अपने जिला हॉस्पिटल का मामला देख लीजिए आप कि जिनको दस हज़ार रुपये सैलरी थी उनको छः हज़ार रुपये कर दिए डायरेक्ट। प्रमोशन के जगह पर डिमोशन हो रहा है। वो महिला है, कलेक्टर महिला कलेक्टर के पास में जा रही है तो कलेक्टर मैडम भी महिला होने के नाते उनको अच्छा रिस्पॉन्स देना चाहिए, तो बोलते करो तो करो नहीं तो छोड़ो, जबकि उनको संतोषजनक जवाब देना चाहिए। एक महिला महिला से आस रखती है, तो उनसे भी मेरा निवेदन है कि उन गरीबों के जो दस हज़ार रुपये तनख्वाह है वो कम से कम वही करे, क्योंकि अब महंगाई का इतना ज़माना है कि वो उनके बच्चों की फ़ीस कहाँ से भरेंगे, किराया भर के कहाँ से आएंगे। आया भाइयों का पैसा ले रहे हो आप, जिनकी एक एक लाख डेढ़ डेढ़ लाख तनख्वाह है, वो तो सही तरीके से अपनी ड्यूटी नहीं निभा रहे। शासकीय हॉस्पिटल में दुनिया भर का गबन है, दुनिया भर की लूट मची, वहाँ किसी ने अपने ताकत नहीं दिखाई।
इतना लूट गया तो। और ये गरीबों का काट के खा के क्या मतलब आ रहा है?
लेकिन जो आरोपी थे उनको तो कार्रवाई भी हुई है, जेल भी भेजा गया है,
देखो ये देखो ये खाना पूर्ति है। वास्तविक वहाँ के आंकड़े निकाले गए तो आप भी जानते हो कि क्या है, ये खाना पूर्ति हुई है, दूसरा कुछ नहीं। फिर वो पैसा कलेक्शन क्यों नहीं हुआ है अभी तक? जो राशि वहाँ से निकली है वो कलेक्शन क्यों नहीं हुआ? कलेक्शन भी होना चाहिए था ना, क्योंकि बड़े बड़े संरक्षणों को मिल चुका है उसमें से, इसलिए उस मामले को फिर पोस्टपोन कर दिया गया।
लेकिन आधे से ज़्यादा कवर हो चुकी है अब तक के राशि।
नहीं, आप देख लीजिए, खाली कागज़ों में बताया जा रहा है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। वो अपने अपने ढाक ढाकने के लिए है, ऐसा कुछ भी नहीं है वहाँ पर।
लेकिन पाँच लाख रुपए एक से नगद जो है लालबाग थाना पुलिस ने जब्त की थी उस समय के आरोपी से।
अरे भाई वो तो खाली डेकोरेशन तो मीडिया को तो दिखाना पड़ेगा ना कुछ तो, कि हम कुछ कर रहे हैं, पेमेंट काय का ले रही है? फिर काम करने का वो उनको बताना पड़ेगा कि हम काम कर रहे हैं। एक एक जगह से पाँच लाख दिखाए गए, तो बताएंगे हम कवर कर दिया।
तो क्या आप मानते हैं ये फर्जी है पूरा?
बहुत कुछ फर्जीवाड़ा चल रहा है, दूसरा कुछ नहीं।
ये बताइए कि सरकारी आपको जो है नौकरी मिली थी आपने, लेकिन सरकारी नौकरी को जो है ठुकरा दिया, जबकि आज ऐसा माना जाता है कि जिससे करने सरकारी नौकरी उसी को जो है आ, समाज अपनी बेटी देता है, क्या कहेंगे?
देखिए, उस नौकरी से खाली मेरा मेरा उत्थान होने वाला था, मेरा परिवार का उत्थान होने वाला था, लेकिन ये हमारा लाचार समाज है, इस पर किसी का ध्यान नहीं है। यदि मैं भी उस नौकरी को लेके मेरा ही डेवलपमेंट करता तो वो बहुत बड़ी गद्दारी होती है, क्योंकि डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर जी ने कहा था कि आप अपने कमाई का कुछ हिस्सा समाज पे लगाइए, लेकिन हमारे को हमारी कमाई पूरी नहीं रहती, इतनी सैलरी होने के बाद भी हमको पूर्ति नहीं। आज भी कई हमारे भाई है जो आरक्षण का फ़ायदा ले रहे हैं, दुनिया भर की चीज़ें ले रहे हैं, उसके बाद भी मूवमेंट को बिल्कुल भी देख नहीं रहे। जब इनको पड़ेगी तब जाके ये इनको मूवमेंट दिखता है, उसके पहले से कोई तैयारी नहीं कर रहे हैं। इनको सीखना चाहिए कई लोगों से कि देखो अन्य अन्य भी कैसे एक दूसरे की मदद करते हैं, तो इन्होंने मदद करना चाहिए, तब जाके मूवमेंट चलेगा, जिंदा रहेगा, संविधान जिंदा रहेगा।
बिल्कुल, हमारे सवाल आपके जवाब जारी रहेंगे, लेकिन यहाँ पे रुकेंगे हम इस छोटे से ब्रेक के लिए, जब तक कि आप भी देखते रहिए BNC News.
तो ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है BNC News के विशेष कार्यक्रम the DRK show के अंदर। हमारे साथ में मौजूद है bhim army के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष dattu mede। अगला सवाल आपसे यह है कि क्या प्लानिंग है आपकी भविष्य को लेकर आपके?
देखिए, हम तो चाहते हैं कि जब तक सत्ता में हम नहीं काबिज़ हो गए, हमारे लीडर ऊपर नहीं जाएंगे, तब तक सारी चीज़ें असंभव हो रही है। तो सत्ता का दरवाज़ा हमें जाना पड़ेगा और सत्ता की चाबी हमारे हाथ में लग गई तो ज़रूर देश में कुछ अच्छा होगा।
तो क्या चुनाव लड़ेगा आप?
हम चुनाव नहीं लड़े लेकिन लड़ेंगे, लेकिन हमारे लड़ने वाले तो है। खास नेता पहुंचना चाहिए, बहुजन नेता पहुंचना चाहिए वहाँ तक, तब जाके कुछ होगा।
चुनाव लड़ने को लेकर क्या कहेंगे आप?
चुनाव लड़ने का तो कोई अभी मेरा मत नहीं है। हम तो सामाजिक गतिविधियों से ही हम अपना काम करते आ रहे हैं और जहाँ तक है सामाजिक गतिविधियों से चले गए, लेकिन जो उस लायक है उस व्यक्ति को हमारा समर्थन जरूर रहेगा समाज में।
दत्तू जी, जिले के माहौल को आप किस रूप में देखते हैं?
देखिए, अपना ज़िला तो भाईचारा के लिए माना जाता है। कुछ गिने चुने लोग हैं जो ज़िले के माहौल को ख़राब करना चाहते हैं, गिनती के लोग हैं, क्योंकि उनको आगे राजनीति ज़िंदा रखनी है तो उनको ये काम करना पड़ता है। परंतु यदि यही काम हो इसमें कन्वर्ट कर दे, यदि किसी गरीबों का काम करे, रोज़गार का काम करे, महंगाई पे काम करे, तो इनका वोट बैंक ऐसा भी बन सकता है। परंतु ये ईश्वर नहीं काम करते, ये काम करते हिंदू मुस्लिम का करना है। इनको नाम कैसा परिवर्तन करना है, जैसा कोई मुस्लिम नाम हुआ कोई शहर का, उसको कैसा चेंज करना है, तो ये चीज़ें दिखाकर मुस्लिम भाई को एकदम कट्टर दिखाकर वो इस प्रकार से अपने वोट बटोरने का काम करते हैं। परंतु मैं इनको बता दूं कि इतिहास आप उठा के देख लीजिए, यदि आप नाम चेंज करने से आपको यदि कुछ मिलता है तो देख लीजिए, कुछ नहीं मिलने वाला है। मुझे बताओ क्या क्या चेंज करोगे आप? क्या आ, किले चेंज कर दोगे? क्या ये मकबरे चेंज कर दोगे? क्या कुनी भंडारा चेंज कर दोगे? क्या मुझे बताओ कि ताजमहल, काला ताजमहल चेंज कर दोगे? क्या क्या चेंज करोगे? ये भी अपना स्वयं का निर्माण करो, फिर नाम चेंज करना। भाई नाम चेंज करने के लिए पहले आपको उसको डेवलप करना पड़ेगा, उस लायक बनाना पड़ेगा, तब वो आपका बसा हुआ होगा। आपने तो सब रेडीमेड, आपको तो रेडीमेड धरोहर मिल गई है, बस तिलक लगाने वाले काम चल रहे हैं। तो भाई स्वयं भी कुछ करके दिखाओ। यहाँ की जनता जो परेशान है रोजगार के लिए, रोजगार के लिए आज तक बताइए कि किसने क्या करके दिखाया मेरे को जिले में, बताइए आप। आज आप स्वयं बेरोजगार हो, हम बेरोजगार हैं। आखिर हम बेरोजगार होते हुए हमने ये सोचा कि बेरोजगार रहते हैं तो ये समाज का काम कर लेते, तो यही हमारा सब कुछ हो जाएगा। खाली बैठने से बेटर किसी की मदद में लग जा रहे हम, लेकिन आखिर कब तक? रोजगार तो होना चाहिए।
फिर नहीं कुछ किया हमने, हम आप लोगों के विपक्ष में विपक्ष में बोलना चालू करेंगे तो वही हम पे आरोप प्रत्यारोप लगाकर हमें झूठे मुकदमे बनाकर जेल में डालो। मतलब यदि कोई आवाज़ उठाने वाला भी होता है तो उसकी आवाज़ दबाने के लिए ये झूठे मुकदमे करते हैं। और देखना आपके इस कार्यक्रम के बाद में पुनः कोई ना कोई मामला सामने आएगा आपके। तो हम इस मुकदमे से भी डरने वाले नहीं हैं। देखो अभी हम जेल की दीवारें और चौड़ी करवा लो, बड़ी बड़ी जेलें बना लो, पूरा बहुजन तैयार है जेल जाने के लिए, वही बैठ के खाएगा, खिलाओ कितनों को खिलाओगे। तो अब बहुजन जाग चुका है, गलत फहमियाँ ना पालिए। ये तुम हिंदू मुस्लिम करना, दलित मुस्लिम करना, ये सब छोड़ दो। अब ये बहुजन जाग चुका है, ये अभी करोट लेने वाला है, अभी तुम्हारी एक नहीं चलेगी। तुम बाबाओं को लाओ कि बाबाओं के बाप को लाओ। यदि बाबाओं का इतना चल रहा है तो उनको वह बॉर्डर पे भेजो ना, ऐसे कोई दोरा धागा बांध के फेंके, इसको न, इसको ख़त्म कर दे। भाई अपने देश में इतना सारा आरडीएक्स आ जाता है, इतनी बड़ी घटना हो जाती है, उसका वो पता नहीं लगा पा रहे और पर्चा लिखे जा रहे। जरा एक पर्चा लिख के दो ना कि किसने आरडीएक्स लाया था, जब उनके नाम आएंगे सामने तब पता चल जाएगा। क्यों नहीं बता रहे पर्चा लिख के? बताओ पर्चा लिखो, मैं चैलेंज करता हूं आपको।
लेकिन ये आस्था है,
ये आस्था के नाम पर लूट है। हम किसी की आस्था को ठेस नहीं पहुंचाना चाहते, लेकिन आस्था के नाम पर ये लूट है। मुझे बताओ ये मिश्रा जी आए, कितना कलेक्शन करके चले गए? भाई यदि वही कलेक्शन यहाँ पर वो जिले को सौगात देके जाता है कि इससे इसका उद्धार किया जाए या रोजगार के लिए कुछ खोला जाए, तो वास्तविक में हम भी उसको नमन करते।
लेकिन वो तो वहाँ पे भगवान का मंदिर बना रहे हैं, उसके अंदर खर्चा करेंगे।
मुझे बताओ यदि मंदिर बनाने से रोजगार मिल जाएगा? किसको रोजगार मिलेगा बताइए। उसमें दान पुण्य डाला जाएगा, वो दान पुण्य किसको मिलेगा?
लेकिन वो तो लेकिन वो तो जनता का दिया हुआ योगदान है ना, तो दान है वो।
तो भाई वही दान से कोई फैक्ट्री भी खोल सकते हो, कोई स्कूल भी खोल सकते हो, कोई कॉलेज भी खोल सकते हो, कोई मेडिकल कॉलेज भी खोल सकते हो, कोई इंजीनियरिंग कॉलेज भी खोल सकते हो।
तो वो तो वो खोल रहे हैं वहाँ पर, सीहोर के अंदर उनके काम चालू है, मंदिर खोल रहे हैं।
क्या क्या खोल रहे हैं? क्या क्या खोल रहे हैं? मंदिर से क्या होने वाला है? भाई हमारे बच्चे आएंगे मंदिर में? अरे मंदिर में तो हमारे राष्ट्रपति को तक घुसने नहीं देते, तो मंदिर बनाने से क्या मतलब आ रहा है? स्कूलें बनाओ, अच्छी तालीम दिलाओ, तालीम दिना दिलाने से हमारा देश आगे जाएगा, तरक्की करेगा। भाई शिक्षा से उद्धार हो सकता है। दो लाइन में बोलता हूँ शिक्षा पर, नहीं किसी से लड़ना चाहिए, नहीं किसी से अड़ना चाहिए, नहीं किसी से लड़ना चाहिए, नहीं किसी से अड़ना चाहिए। शिक्षा से ही हो सकता है जीवन का उद्धार, इसे नहीं समझा तो फिर रह जाओगे बेकार, रह जाओगे बेकार। तो ये हमारे को शिक्षा से वंचित कर रहे हैं। अभी शिक्षा को इन्होंने निजीकरण में भेज दिया, हर चीज़ निजीकरण हो रही है। फिर कहाँ रहा आरक्षण? आरक्षण का मतलब भी कहाँ रहा? और आरक्षण भी अब मुझे बताइए कि इतने सारे तबके को कहाँ आरक्षण बांटोगे? अब मुझे बताओ कि ओबीसी को सत्ताईस परसेंट के लिए दौड़ा दौड़ा रहे हो, और उन लोगों को दस परसेंट आरक्षण बैठे बिठाए मिल गया, ना कोई मरा, ना ही कोई खपा, ना कोई आंदोलन हुआ, दस परसेंट रेडीमेड आरक्षण मिल गया। मुझे बताइए कि आप जितने भी हॉट सीटें हैं, ऊपर की सीटें हैं, वो न्याय पालिका हो या दुनिया की कोई भी पालिका हो, उसमें सबसे टॉप पर आपको कौन दिखेगा? ये भी देखिए, आप स्वयं का आकलन कीजिए। हम तो कुछ नहीं बोल रहे, आप स्वयं आंकड़े उठा के देख लीजिए। हमारा आदमी बताइए ना कहाँ बैठा है, बताइए कहाँ बैठा है? नीचे, नीचे बैठा है, ऊपर नहीं, क्योंकि ऊपर का जो आदेश करेगा वही काम करेगा।
लेकिन लेकिन बीजेपी के अंदर कई सांसद एस टी एस टी के बैठे हैं, विधायक आपके हैं, उसके बाद में आप कह रहे हैं कि आपका आदमी नीचे बैठा है।
देखो, कुछ खाना पूर्ति के लिए लोग हमारे चुन के वहाँ बैठे हैं, वो वास्तविक उनमें समाज के प्रति जिज्ञासा होती तो आज समाज में ये चीज़ें नहीं होती, बेरोजगारी नहीं होती। बताइए उन लोगों ने क्या किया? ये समाज के लिए नहीं, ये ला के बिठाए गए लोग हैं, कठपुतली की तरह उनको बिठाया गया है, उनको ब्लैकमेल करके बिठाया गया है कि तुम रहो नहीं तो तुम्हारा भी ईडी वीडी का काम लगा देंगे, चुपचाप बैठे रहो। तो वो जहाँ बोला वहाँ आग बन के साइन करने पे रहते हैं बस।
लेकिन ईडी ये उन्हीं के पीछे लगाई जा रही है जिनके काले कारनामे हो। क्या आपको लगता है जिनको बिठाया गया है उनके काले कारनामे?
भाई काले कारनामे हो ना हो, ये तो ऐसा उन पे जांच बिठा देते कि वो होते रहेंगे बाद में, कोर्ट में तुम सिद्ध करते रहो, लेकिन उस समय के लिए तो आदमी जूझता है। मुझे बताओ कि मैंने कुछ नहीं किया, ज़बरदस्ती मेरे पे दो तीन मामले लाद दिए। क्यों लाद दिए? कि मैं इसमें उलझा रहूँ, मैं दोबारा समाज की आवाज़ ना उठा पाऊँ, मेरे को समय ना मिल पाए, मैं कोर्ट कचहरी खेलता रहूँ, इसलिए चीज़ होती है। मतलब पूरी तरह से इसको कैसा तोड़ा जाए, इसकी आर्थिक स्थिति कैसा तोड़ा जाए, इस प्रकार से इनके क्रमबद्ध काम चल रहा है। ये बहुजन को आगे आने के लिए अवसर नहीं दे रहे, ये नाम के लिए हमारे कंधे पे हाथ रखेंगे, हमारे साथ खाना खाएंगे, लेकिन वापस वहाँ पर अच्छे से अच्छे बड़ी साबुन से अच्छा नहा के बाद में धो, धोने का काम करते हैं। तो दिखा वाला काम है, ऐसा कुछ नहीं। आप बोल रहे कि उस समय में शिवराज सिंह चौहान आपके उसमें आके बैठे थे बहादुरपुर जिला गांव में, तो भाई जब वोट थे उसी समय, अभी क्यों नहीं आ रहा है किसी के घर पे? कोई दलित परिवार के वहाँ क्यों नहीं जा रहा है अभी? कोई बहुजन के वहाँ क्यों नहीं जा रहा है अभी?
लेकिन देश मध्य प्रदेश में तो आना है,
चुनाव था उस टाइम में, अब अगले दिन चुनाव वोट डालने थे, उसी दिन क्यों आया? उसी दिन वो गरीब के वहाँ घर पे क्यों रुका? उस गरीब के घर में ऐसी रातम रात में क्यों लगाई? रहना था जैसा था वैसा, वो कीचड़ का मकान था, उसमें कीचड़ में रहना था। ये भी तो चीज़ है, कोई गरीब से नहीं वो स, मुझे बताओ रातम रात में वहाँ से उसके पास पैसा कहाँ कहाँ से आया? एक दिन में कैसे का अरेंजमेंट हो गया? अब तक तो वो ऐसी में था।
नहीं व्यवस्था तो हो, व्यवस्था हो सकती है।
आज भी जाके देख लो, वो उसकी एसी चालू ही बंद है, उसी समय चालू थी, अभी देख के आओ, देख के आओ।
अच्छा ये बताइए, बीजेपी की विकास यात्रा को आप किस रूप में देखते हैं?
विनाश यात्रा है हमारा नाम, हम तो कहेंगे उसको विकास नहीं विनाश यात्रा।
किस रूप में विनाश यात्रा, थोड़ा बताइए।
बेरोजगारी। मुझे बताओ विकास किस बात का है? जहाँ आदमी को रोजगार ही नहीं, वो अपने परिवार चलाएगा कहाँ से? तुम दुनिया के कुछ चीज़ें दे दोगे और खाली कागजों पे दिखाओगे। अब तुमने नल नल वाल, नल योजना चलाई, जल क्या नाम था उसका, जल, हाँ नल जल योजना।
नल जल योजना।
उस योजना में आपने घर घर नल लगवा दिए, लेकिन उनकी टूटी पे देखो जरा पानी आ रहा है क्या? मैं आपको अभी दिखा दूंगा। खाली ऐसे के ऐसे पिंड जैसा रख के चले गए हैं, कोई अब तक नहीं चली। तो ये खाली डेकोरेशन वाला काम है।
जिस बुरहानपुर में आप रहते हैं वहाँ के सांसद और वहाँ के विधायक के बारे में क्या सोच है आपकी?
देखो, ज्ञानेश्वर पाटिल जी बहुजन समाज के लोग हैं, परंतु वो अपने आप को बहुजन नहीं मानते, ये देखा गया है। उन्होंने खाली वोट लिया है। लोगों ने ये नहीं देखा कि वो बीजेपी का आदमी है, ये नहीं देखा, व्यक्तिगत चुनाव करके उनको लोगों ने जिताया, परंतु जिस हिसाब से उन्होंने काम करना चाहिए, उनको अवसर मिला है बहुजनों का काम करने का, वो अपनी लाइन नहीं पकड़ पा रहे हैं। क्योंकि मैं तो बोलता हूँ कि उनको अभी तक वो अभी एक मीडिया के आदमी ने क्वेश्चन किया था कि राष्ट्रीय खेल कौन सा है, वो उसमें उलझ गए। तो अब बताओ विकास यात्रा कहाँ चालू करेंगे वो? जिस जिस सांसद को अपने राष्ट्रीय खेल का नाम पता नहीं है, उसका क्या करेंगे आप?
विधायक के बारे में क्या कहेंगे?
विधायक जी क्या बस चुनाव थे तब तक चमके और ऐसे गायब हुए कि कभी वापस आए नहीं, वापस आए ही नहीं।
लेकिन वो तो एक्टिव है, जाते हैं।
हाँ, तो फिर वही आजकल सोशल मीडिया खरीद के रखा, मीडिया खरीद के रखा है, जिसको ज्ञापन विज्ञापन दो काम चलता रहेगा, वही चलाएंगे, दूसरा कुछ नहीं। हाँ, अभी भी मुझे एक ही बात आती है कि ज़िले में रोज़गार के लिए कौन क्या कर रहा है। सबसे बड़ा मुद्दा है रोज़गार के लिए क्या है यहाँ पर। यहाँ इतना सारा तबका है युवा कि वो बेरोज़गार घूम रहा है, सुसाइड कर रहा है। आप आंकड़े उठाइए, सबसे ज़्यादा सुसाइड के मामले रहेंगे और कारण यह है बेरोज़गारी। मजबूरी में शराब पी रहा है और शराब के नशे में जाके कहीं ना कहीं कूद जा रहा है, रोज़गार नहीं है। तो इसके जवाबदार भी ये लोग हैं। ये इनकी हत्या इनके हाथों से हुई है, क्योंकि इनके पास अवसर है, इन्होंने इनको अवसर नहीं दिया रोज़गार का। ये चाहते तो ज़िले में कुछ अच्छा सा ला सकते हैं, अभी भी समय है। इनसे निवेदन है कि आप कुछ अच्छा लाओ ज़िले में, कि मिसाल बने, आप रहो ना रहो, आपके बाद भी वो रहेगा।
बहुजन समाज पार्टी भी थी बहुजन लोगों के लिए, आपने bhim army को ही क्यों चुना?
bhim army एक सामाजिक संगठन है, <clears throat> समाज के उत्थान के लिए हमेशा तत्पर है और बहुजन समाज पार्टी माननीय कांशीराम साहब जी की द्वारा निर्मित की गई है। अभी बहन जी उसको चला रही है, सुप्रीमो बहन जी है उसमें। हमारा बहन जी से बहुत अच्छा है और जहाँ बहन जी अपनी सीट खड़ी करेगी हम वहाँ उनको समर्थन देंगे।
समर्थन देंगे आप उन्हें?
हाँ, उनके हाँ बिल्कुल।
बहुजन है, बहुजन के साथ है हमेशा।
bhim army जो नाम है ये कुछ समय के अंदर काफ़ी इस नाम के अंदर उठाव आ गया है, हर कोई व्यक्ति इसको जानता है।
हम्म।
आप bhim army के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, बताइए थोड़ा कैसे क्या जो है हाँ स्ट्रगल रहा है पार्टी का।
देखो, 2017 से मैं इसमें नियमित हूँ और ख़ासतौर से ग्राम नेर में जो मामला हुआ था प्रतिमा का लेके, तो कोई संगठन आगे नहीं आ रहा था। तो उस समय मैंने bhim army ज्वाइन किया था और उसके बैनर तले सारे ज्ञापन वापन दे के उनको न्याय दिलाने का काम किया था। फिर मेरा भी उस पर विश्वास बैठा, धीरे धीरे मैंने लोगों को इकट्ठा किया, उन्होंने भी वर्किंग करते रहे, मुझे न्याय मिलता रहा, ऊपर से भी अच्छा सपोर्ट मिलता रहा। bhim army एक ऐसा मंच है जो गरीबों को स्टेज पे लाती है, बोलना सिखाती है, नेता पैदा करने वाली संस्था है ये, अपना अधिकार दिलाने वाली संस्था है, गरीबों के सुख दुख में हमेशा खड़े रहने वाली संस्था है। नेता खाली डेकोरेशन के लिए नहीं, हमारे बड़े भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी कभी भी जब भी कोई घटना दुर्घटना होती है तो सबसे पहले पहुँचते हैं। वो कहीं पर भी हो, वो कैसी भी व्यवस्था करके आ जाएंगे और वहाँ पहुँचेंगे। आप कोई भी कांड लीजिए, सबसे पहले कौन सा नेता पहुँचा है तो हमारे भाई चंद्रशेखर आज़ाद जी पहुँचे हैं, हमेशा तत्पर रहे। मुझे बताइए आपके नेता कौन से दौड़े इधर से, कांग्रेस के नेता, बीजेपी के नेता? हाँ मैं बता रहा हूँ आप भाई, आप, आप, आप मीडिया उसकी ब-, वही से चल रही है ना, गोदी मीडिया वर्किंग वही काम कर रही है, उन्हीं को दिखा रही, तो हम आपकी ही बोलेंगे क्योंकि उन, उनके गोद में कौन बैठे हैं, आप बैठे हो भाई, तुम हम तो आपको उन्हीं की मीडिया बोलेंगे ना।
हमारे नेता थोड़ा ना है वो। अच्छा, ये बताइए कि bhim army Madhya Pradesh के अंदर आने वाले जो लोकसभा चुनाव है, आ, है विधानसभा चुनाव है, इसके अंदर कितना शक्ति प्रदर्शन अपना करेंगे?
हम्म। देखो हमारे तो, अ, जैसे ऊपर से आदेश होगा, जैसी गाइडलाइन जारी होगी, उस आधार पर हम हमारे प्रतिनिधि यहाँ उतारेंगे और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देंगे हम इस बार।
फिर भी क्या थोड़ा सा कुछ बताइए, कितना जो है प्रभाव देखने को मिलेगा इस बार?
देखो बहुजन जाग चुका है और इस बार हर कोई नया चाहता है, तीसरा विकल्प चुन रहे, बहुत हो गया कांग्रेस बीजेपी, क्योंकि कांग्रेस भी विपक्ष होने के बाद भी आज तक कोई काम विपक्ष में नहीं दिखा रही है। मुझे बताइए कि जिले में कौन सा मुद्दा उठा रही है अभी वो, अभी जैसा यह बैनर पोस्टर से विवाद करने की स्थिति आ रही है, लेकिन कांग्रेस आके खड़ी नहीं हुई कि, अ, भाई ये चीज़ें मत करो, वो चीज़ें मत करो, विवाद की स्थिति हो रही है। बताइए कौन सा आवाज़ उठाया उन्होंने, बताइए, कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो नाम के लिए यहाँ पर विपक्ष रहा है, विपक्ष भी खत्म हो चुका है, कांग्रेस बीजेपी एक ही है, कोई उनमें फेरबदल नहीं है।
एनआरसी सीएए कानून को आप क्या कहेंगे?
देखो ये तो हमने इसके लिए काफ़ी अच्छी लड़ाई लड़ी, का, काफ़ी समय तक लड़ाई, इसका विरोध हमने भी किया, हम हमारे मुस्लिम भाइयों के साथ में हमेशा डटे रहे। ये कोई ज़रूरी नहीं था कि मुस्लिमों पे ही लगा था, ये जानने वालों के लिए था कि ये सभी के लिए था, ये सभी को, अ, एक प्रकार से गुमराह कर रहे थे और लड़ा रहे थे। ये एक प्रकार से एक पॉलिसी चल रही है। ये देख लो आप, अपना नोटबंदी हो या दुनिया भर की जो भी योजनाएँ लाई इन्होंने, वो सारी गुमराह करने वाली योजनाएँ हैं। देश में खलबली मचाना, वोट बनाना, खलबली मचाना, वोट बनाना, लेकिन रोज़गार की ओर किसी का ध्यान नहीं है। रोज़गार नहीं, और महंगाई ऐसी बना रहे कि बता नहीं सक रहे। आज के गैस की टंकी के भाव देखो आप, साढ़े ग्यारह सौ के आसपास चल रहा है कार्यक्रम, बारह सौ भी हो जाएगा मैं तो बोल रहा हूँ। और वो बारह सौ क्या, वो पूरा दो हज़ार रुपये कर देंगे, लेकिन हम कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि हम इधर फिर नया माहौल तैयार करेंगे, कुछ ना कुछ फिर हिंदू मुस्लिम करेंगे तो कभी ये करेंगे, तो हमारा ध्यान भटकाया जाता है, लेकिन हमारा ध्यान इधर नहीं है। पेट्रोल देखो आप, देखो कहाँ से लाए, जो चूल्हे आपने फ्री दिए थे, गैस सिलेंडर फ्री दिए थे, फिर उसको भरेगा कहाँ से? कई ने तो वो चूल्हों को फेंक दिया है, वही वापस जंगल से लकड़े ला रहे हैं। मैंने तो ये, अभी बीच में एक वीडियो चल रहा था कि गैस टंकी जो बेचने वाला उसके कपड़े पहने हैं, वो लकड़ी का वजन लेके आ रहा है। बताओ कि वो क्या करेगा बेचारा, दो इतनी महंगी टंकी लेके। रोज़गार भी तो होना चाहिए। ज़िले में यहाँ पर रोज़गार नहीं है और काम भी मिलता है तो छः हज़ार के ऊपर नहीं है। अच्छे से अच्छे ग्रेजुएशन वाला भी पाँच हज़ार दस हज़ार के बीच में ही काम कर रहा है। कहाँ जाएगा रोज़गार के लिए? तो मेरा सबसे अपील है कि आप इस ज़िले में कुछ रोज़गार के लिए कुछ नई मुहिम छेड़ो और अच्छा कोई उद्योग धंधा तैयार करो।
हिंदू राष्ट्र पर क्या कहना चाहिए? हिंदू राष्ट्र की जो मांग है तूल पकड़ रही है दिन पर दिन।
मैंने आपको पहले भी बताया, हिंदू हिंदू राष्ट्र बनाओ।
अगर हिंदू राष्ट्र की घोषणा हो जाती है तो क्या करेंगे यानी आप?
हम तो बोलते हैं आपको जो जो बनाना बना दो, बनाओ, लेकिन आदमी यहाँ ये भी तो देखो कौन कौन है, सबका मान सम्मान रखने वाला काम करो ना। यदि आप संविधान को नहीं मान रहे हैं तो आप पर तो देशद्रोह का मामला बनना चाहिए। बनाओ, कैसा बनाते हो? जब तक संविधान है तब तक कोई राष्ट्र नहीं बनेगा। जिस दिन संविधान पर उंगली उठेगी वो दिन सबसे पहले हम रहेंगे आगे, जो भी करना पड़े हम करेंगे।
दत्तू जी इतने सारे अवार्ड मिले हैं यहाँ पर, थोड़ा सा इसके बारे में बताइए, कहाँ का कैसे मिले?
अच्छा, मैं बता दूँ, सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ आपको, आ, अपने वहाँ पर माननीय कलेक्टर महोदय आर एन सिंधिया थी और पुलिस अधीक्षक अनिल कुशवाहा जी थे उस समय में। दो हज़ार दो हज़ार सोलह की बात है,
थोड़ा सा बताइए दर्शकों को।
2016 की बात है। उस समय में मैंने एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी जिसमें लोकल के ही लोगों को लेके मैंने बनाई थी शॉर्ट फिल्म, और एक गाना भी लिखा था, अडॉप्टिंग किया था उसको, और उसको भी अच्छे से चलाया था मैंने, और उसकी एक सीडी बनाई थी हमने।
ये सीडी बनाई थी, इसका नाम था शॉर्ट फिल्म का शांता के समझ लाजो का घूंघट, स्वच्छ भारत अभियान अंतर्गत बनाई थी। इसमें मुझे दिल्ली में उत्कृष्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, जिसका अभी भी प्रमाण है। तो हम हमेशा देश हित में काम करते हैं, जो अच्छा काम है उसके लिए हम हमेशा तत्पर रहते हैं, वो कोई भी सरकार हो, उसके लिए हम अच्छे काम के लिए कभी पीछे नहीं हटते। और एक बात ये बता दूँ कि जो स्वच्छ भारत अभियान है, संत गाड़गे महाराज जी जब भी कोई गांव में जाते थे तो जाने से, गांव में घुसने से पहले उस गांव में चारों तरफ घूम के वो सफाई करते थे। उसके बाद में अपना एक जगह कीर्तन के लिए बैठते थे। वहाँ पर एक ही चीज़ खास तौर से रखते थे कि दो रोटी कम खाओ लेकिन बच्चों को पढ़ाओ। मतलब हमेशा उन्होंने शिक्षा की ओर अग्रसर होने के लिए कहा है। तो मतलब स्वच्छ भारत आज से नहीं चल रहा है, उस टाइम से चल रहा है, संत गाड़गे महाराज जी के टाइम से। तो इसलिए हमने भी इस पर हमने भी थोड़ा सा हमारा कर्तव्य निभाया और इस पर एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी, इस पर हमको अवार्ड मिला। उसके बाद में ये जो सम्मान है ये हमारे को मिला था सन 2019 में राजरतन अंबेडकर जी द्वारा बेस्ट समाज के वर्कर के रूप में, अच्छा काम करने के रूप में ये अवार्ड मिला था। उसके बाद में शिक्षा मंत्री द्वारा सम्मानित किया गया था हमारे को। फिर दिल्ली में वापस bhim army द्वारा भी अन्य राज्यों में भी बेहतरीन काम करने पर हमको अवार्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया था। फिर ज़िले में भी कई जगह सम्मानित किया गया है। ऐसे बहुत से चीज़ें हैं, एक बैग भर के हमारे पास सर्टिफिकेट पड़े हैं। अब मैं मेरे को स्वयं याद नहीं कि मैंने क्या क्या किया, मैं तो बस करते चला गया हूँ और करता रहूँगा मरते दम तक। अच्छा जो बनेगा मैं ऐसे करता रहूँगा और जिन लोगों को मेरे विपक्ष में उल्टा करना है करते रहिए, मैं सीधा ही करते रहूँगा।
बहुत बहुत शुक्रिया हमको समय देने के लिए आपका।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे bhim army के राष्ट्र उपाध्यक्ष dattu mede, जो हमेशा जो है आ, विवादों के अंदर और जो है आ, चर्चाओं के अंदर बने रहते हैं। तो फिलहाल आज के कार्यक्रम में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नई शख्सियत के साथ। जब तक कि आप भी देखते रहिए BNC News।